Hello everyone, once again welcome back on your YouTube channel Agree Capital जिसा कि आप सब को बता है ICR UZ 2024 का registration process है को finally start हो चुका है Just कुछ time पहले मने एक वीडियो बना के बताया था कि आपका registration है वो start हो गया लेकिन अब इस वीडियो में हम जानने वाले हैं registration के से करना है Step by step पूरा process है, जानने वाले हैं किसी भी बच्चे को गलती करने की गुणजाईश नहीं रखनी है अगर यहां पर पहले आपकी कोई गलती हो रखी है तो यहां आप correction भी कर सकते हूँ यह चीज में आपको उता रहा हूँ अगर आप गलती करते हो यहां फिर बाद में बोलोगे sir आम क्या करें तो फिर कुछ भी नहीं होने वाला एक बार जब आपने अपना form है वो submit कर दिया तो उसके बाद में कुछ नहीं होगा लेकिन जब आपने CUET का application form भरा था उस time अगर कोई आपकी गलतीया हो गई तो वो आप यहां पर improve कर सकते हैं सही कर सकते हैं आप अपना category change कर सकते हैं बाकी नाम बगिरा है वो तो आपका रेने ही वाला है मैं बता दूँगा कौन-कौन सी चीज़ है वो आप change कर सकते हैं यह सारी चीज़े सारे discuss है वो आज के इस वीडियो में करने वाले हैं तो आपको पता है यार agree capital, सबसे पहले एकदम authentic information आपको provide करवा रहा है, आप previous वीडियो में जाके देख लेना, लोगों ने आपको बता नहीं क्या क्या date बोदी थी, इतने date को ये चीज़ स्टार्ट होगी, अमेसा registration स्टार्ट कर रहे थे, एक ही date बताई थी, 15 से लगा कर 20 अ bank card आने की पूरी possibility है, और first week of September में आपका counseling है, वो start 100% हो जाएगा, ठीक है, ये तो थी हमारी basic information, फिलाल, चलते हैं, आपके पास में अगर mail नहीं आया तो आपको क्या करना है, उसके उपर भी चर्चा करेंगे, अब जैसे ही आप applicant login पे जाओगे, एक मिनट, applicant login में जाओग इसमें एक चीज लिखी है, कि आप registration है, वो उनी सगस्त से, ते भी सगस्त तक कर सकते हैं, साम 12 बज़े से पहले करें, आपको जो user ramp जैसे ही, आप sign in के लिए जाओगे, आपको login ID मिलेगी, login ID में आपको जो application number थे, NTA के वो डालना है, और password के अंदर आपको mail आया, ICR का, ज अब आपको password है, वो कैसे फिल करना है, या लिखा है, कि date of birth में 44-1999, ठीक है, तो उसमें आपको क्या करना, 1994-04, अब किसी बच्चे का यहां पर रहना 12 महीना है, ठीक है, दस्वा महीना है, तो यहां 04 की जगे आपको 10 करना है, ठीक है, उसके बाद में 14 जो आपका date है, मतल करोगे, तो आपके ID password है, वो login हो जाएंगे, ठीक है, login होने के बाद में आपके शामने ये interface खुल के, ये step आपके शामने खुल के open होगे, जिसको एक-एक step को मैं अच्छे से समझा देता हूँ, इस बार मैं अच्छा क्या आपको mail पर ये सारे चीजे हैं, वो guideline समझा भी द ये आपके शामने interface खुल के open होगा, यह आपको देखो, register to seat allocation, जो आपका seat allocation था, उसमें आपको registration करना है, preview form, form का preview आपको देखना है, उसके बाद में application payment है, वो आपको करनी है, ठीक है, उसके बाद में help desk, अब काफी बच्चों का यह doubt है, तो यह एक चीज ध्यान रखना, आपको process है, वो इतना ही करना है, आगे process नहीं करना preview form तक में होगा, ठीक है, यह देखना, अब आप जैसे ही यह करोगे, यह आपके सामने खुल के open होगा, यह incomplete है, क्योंकि अभी आपने कुछ फिल नहीं किया है, जैसे ही आप यह पूरे step फिल करोगे, तो आपका complete लिका जैसे ही इस edit के option पे click करोगे, edit के option पे click करने के बाद में यह interface आपके सामने खुल के open हो जाएगा, इसमें आपको application details डालना है, जो आपका complete है, इसमें आपको अगर कुछ change करना है, तो आप change भी कर सकते हैं, ठीक है, कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो आप change नहीं कर सकते हैं, व अंतलब एक page जो white होना चाहिए, उसके उपर करके आपको upload करना है, उसके बाद में आपको, कि आपको पहले educational detail डालने, उसके बाद में class 12 के marks डालने, कितने में से कितने marks आए, फिर surety के marks, इस बार आपको marks है, वो percentile में नहीं आये है, percentile में भी वहाँ बोले जा रहे है, व उसके बाद में आपको confirm करना, ठीक है, confirm के से करना वो भी आगे जाते है, आप जिसे यहाँ पर जाओगे, तो आपके शामने, यहाँ पर candidate का नाम आ जाएगा, जो आपका middle name, last name है, father's name है, mother's का नाम है, यहाँ पर आपका अपना category है, यहाँ आप category अपना change कर सकते हैं, अग यह तो खुद का पता ही होना चाहिए, male female का, चोरे चोरी का तो पता होना चाहिए, ठीक है, कि मैं चोरा हूँ, चोरी हूँ, यह गलती करते हूँ, उससे बड़ी गलती क्या होती तुमारी, यह जीज द्यान रखना, ठीक है, यह डालने के बाद में, इंडियन में काफी लो उसके बाद में, फादर्स का qualification, पापा पड़े वे हैं, नी पड़े वे, वो सारी चीजे फिल करनी है, उसके बाद में, family का income कितना है, एक साल का, एक लाग रूपे आरा, दो लाग रूपे आरा, वो फिल करना है, ठीक है, उसके बाद में, मम्मी का occupation, मम्मी का qualification, उसके तो आपको यहां पर state choose करना है, उसके बाद में are you कस्मीर ही migrant, यानि कि आप कस्मीर से हो तो आपको yes करना वरना आपको no रहना है, आपका residence place कौन सा है, आपका गाउं में रहते हो, सहर में रहते हो, अगर सहर में रहते हो तो आपको urban करना है, गाउं में रहते हो तो आपको rural कर करना है अगर आप yes करोगे तो आपके पास में इसका documents है वो अब भने चाहिए ठीक है उसके बाद में आपका जो permanent address है कहां से है house number क्या है आपका landmark क्या है city कौन सी है post office कौन सा है state कौन सा है ठीक है district कौन सा है pin number कौन से यह सारी चीज़े डालने के बाद में आपको आपको अपना photo और signature upload करना है photo आपका 4.5 cm से 3.5 cm के बीच में होना चाहिए JPJ format में आपको यह फोटो upload करना है ठीक है जो आपका 100 kb से कम होना चाहिए 100 kb से ज्यादा नहीं होना चाहिए same please follow करनी है आपको signature पर इसके बाद में आपको save and proceed करना है इसके बाद में आपको save and proceed करोगे तभी आगे जाओगे ठीक है आप सीधा चले जाओगे educational detail पर नहीं जा पाओगे उसके बाद में आपको यहाँ पर educational detail यानि कि 10th आपने कौन से board से की है किस year में पास की है ठीक है इसके बाद में आपको save and proceed करना है बहुत important information आपको और बता देता हूँ कि जिन बच्चों के number कम आ रहे है वो सोच है मैं registration करना चाहिए या नहीं करना चाहिए selection होगा या नहीं होगा registration कितने भी number है आप कर लो लेकिन roll institute of competition ने जो result दिया है वो बहतरीन बहुत अच्छा result है roll institute ने 50% बच्चे जो बहु की शीटों पर है वो अकले roll institute से फिल हुए है जो बहु का result आया है और जैसे ही आप ICR का result देखोगे तो ICR में भी roll institute के 700 प्लस आपको selection है वो roll institute अकले से देखने को मिलेगा जिसमें अभी रक्सा बंदन पर आपको offer दिया है तो इस offer का आप बिल आप के preparation करना चाहते हैं तभी भी आप roll institute को join कर सकते हैं जिसमें आपको एक बैतरीन एजुकेशन एजुकेटरों के द्वारा बैतरीन पढ़ाई एक quality के साथ में करवाने का मुका मिलड़ा है जो आप अगर CUET 2025 का exam देने जाओगे उसमें आपके लिए बहुत जादा helpful होगा और अभी तक आप roll के साथ में नहीं जुड़े हो और वापस से preparation कर रहे हो तो किसे institute को सूस करने से फ़ले एक चीज़ ज्यान रखना कि जिस institute का अच्छा result है उस institute को खास हमें सूस करना चाहिए क्योंकि अच्छा result के पीछे हर चीज़े देखी जाती है वाँका discipline वाँके पढ़ाने वाली faculty का कितना आपके उपर hard work है आपको केसे पढ़ाया जाता है आपको pattern के according पढ़ाया जाता या नहीं जाता ये सारी चीज़े roll institute आ पढ़के आप भी सुवेटी 2025 में देश के टॉप यूरोश्यटी में जाके जो बच्चे यह आपको दीक रहे हैं एसे marks लाके आप भी टॉप यूरोश्यटी में पढ़ सकते हैं तो आगे हम बात करते हैं करना ओके दैन उसके बाद में आपको क्या करना है यहां पर यह ची 60, 65 जो भी आपके नमबर आए हो फिल करके कोई भी बच्चा ऐसे नहीं डाले कि पहले सो डाल दिये फिर सो में से जो नहीं पहले आपके जो marks आए उसके बाद में कितने में से आपके marks आए ठीक है यह चीज डालने के बाद में आपको 7th प्रोसिट करना है यह सारे subject आपको compulsory करना है कोई भी बच्चा जो PC, MBC था उसको क्या करना है? optional में डालना है mathematics और biology यह चीज द्यान रखना यह आप compulsory में डाल सकते हैं ठीक है यह चीज द्यान रखना जो 12 में था उसके बाद में आपको यहाँ पर shooty के marks है यह बहुत important चीज बोली जा रही है shooty subject consider ranking marks मतलब आपका rank है वो इसी marks के base पे consider किया जाएगा कि आपके marks कितने आ रहे हैं आपका rank क्या बन रहा है ठीक है please select the three subject compulsory you have applied in COT यहां बोलड़ा है COT में जो 3 जो domain subject थे उन ही के डालने है ठीक है मतलब आपके 12 में जो standard था वो ही होना चाहिए वरना आपके counseling के बाद में आपको बार कर दिया जाएगा यह चीज द्यान रखना अगर आपके पास 12 में PCB था तो यह marks PCB के डालने अगर किसी बच्चे ने paper ABC से दे दिया वो PCB से था उसके पास में कोई बेटा option नहीं है तो वो एक बार के लिए डालो जो आगे का process होगा वो डालेगे लेकिन जिनका 12 PCB से था उनको PCB डालना है अब काफी बच्चे PCMB से थे पेपर भी उन्होंने PCMB से दिया है तो उनको क्या करना है जिन subject को आप consider करना चाहते हैं जिन में आपके ज्यादा marks है वो subject आपको यहां करना है ठीक है यह चीज़ दियान रखना आप PCB PCM कोई भी फिल कर सकते हो कोई मेंटर नहीं करना ओके उसके बाद में यहां पे marks काफी बच्चे बोलने है कि percentile marks यह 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 तो आप percentile डाल सकते हैं यह माक्ष डाल सकते हैं आप काफी percentile को देखके यार शोचरे percentile तो ही नह percentile आपका नहीं आया कोई दिकत नहीं आपको सीधे marks फिल करने हैं यह चीज़ द्यान रखने जो आपके marks आएं वो फिल करके आपको 7 प्रोसेड करना है उसके बाद में आपको next step में जाना है उसमें आपको सबसे पहले आपका admit card है वो upload करना है जो के यह के द्वारा आपको admit card मिला है अब काफी बच्चों के पास में admit card नहीं है उनको क्या करना है cuit.summit.ac.in की website पे जाके cuit को mail करना आपका जो application number और जो date of birth था ठीक है वो लिक के उनको mail करो आने वाले 24 गंटे के अंदर या फिर 2-3 दिन में वो आपको admit card है वो provide करवा देगे जैसे आपको admit card provide कर number थे वो आपको डालने है admit card के उफर जो भी आपके number होंगे वो roll number या फिल करना है ठीक है यहाँ पर type में आपको original होगा तो original करना original नहीं होगा तो किसी बच्चे को original document नहीं है तो original या फिल करने की जरुरत नहीं है उसके बाद में यह फिल करके upload करना फिर अगले में जाना है आपको 10th का mark sheet है वो fill करना है वो आपको डालने के बाद में यहाँ आपको roll number डालने है ठीक है mark sheet नमबर जो roll number डाल सकते हो आप ठीक है यह चीज़ द्यान रखना है अब काफी बच्चे जो UPS OBC UPS General में आते हैं तो उनको only UPS category का certificate upload करना है जो आपके उसके उपर number डे रखे है वो fill करने है उसके बाद में आपके all certificate mark sheet grade reports related आपके class 10th और 12th के दोनों के आपको क्या करने है जो mark sheet से काफी बच्चों के mark sheet ह होते हैं उनके साथ में जो आपका grade card आता अलग होता है ठीक है mark sheet के साथ में mark sheet के मतलब 2-2 में होता है ठीक है तो उनको क्या करना है PDF बढानी चाहे 4 page की PDF हो चाहे 2 page हो तो 2 की PDF बढानी है PDF बढाके या मेटा upload करनी है या पे आपको 12th के roll number है वो fill कर देना बाकी कोज भी fill कर करने की जरूरत नहीं है या फिर आप प्लिक लगा के दोनों को भी fill कर सकते हैं या फिर आपके को certificate के उपर number दे रखा है वो भी आप अप्लोड करने है जैसे जैसे अप्लोड करोगे आगे जाना एक साथ अप्लोड करोगे तो आरबार अप्लोड करना पड़ेगा ठीक है transfer certificate tissue हो गया character certificate आपका चरीतर प्रमान पत्र होगा जो school वाले देते हैं उनको क्या करना ये सारे के सारे PDF form में अप्लोड करने अप्लोड करके आगे जाना है उसके बाद में आपको bank की coffee यह पे अप्लोड करनी है bank passbook जो भी आपके खुद की है तो पापा की एक जो bank का passbook है वो यहाँ पे आपको अफ्लोड करना है यह फिर अगर आपके पास में bank passbook नहीं है तो आप क्या कर सकते हो bank card upload कर सकते हो अगर bank card नहीं है तो आप आधार card सबसे सस्ता और सबसे टिकाव option है आपको आधार card का video बढ़ाना है यहाँ दोनों साइट से और यहाँ आपको आधार card number डालके proceed करके आपको आगे चले जाना है कुछ identify proof होना चाहिए कि आप इंडिया के रहने वाले हो या नियों यह चीज करने के बाद में आपको जाना अगले में जैसे अगले में जाओगे तो आपको क्या करना है form को submit करोगे तो आपके शामने यह आप print का option आएगा print का जैसे मतलब आपने जो form fill क्या है यह print का option आएगा कि आपने यह form fill क्या है सारी detail जो आपने fill के इसमें आ जाएगे अगर आपको लग रहा इसमें कुछ गलती है तो उपर जाके change कर सकते हैं यह करने के बाद में confirm the above यहाँ पर confirm करना कि जो उपर मैंने fill क्या है वो एकदम सही है कोई गलत अब मैं एक detail में और वीडियो लेके आऊंगा जिसमें साथ में सारी चीज़े upload करके दिखाऊंगा काफी बच्चे बहुत जल्दबाजी करते हैं उनके लिए यह video है और बाकी मैं एक detail में वीडियो डाल दूँगा उसमें सारी चीज़ें आपको upload करकर करके बता दूँगा अब क्या upload करना के से upload करना साइज के से maintain करनी यह सारी चीज़ें मैं आपको live दिखाऊंगा तो उसमें भी आपका कोई issue आने वाला है नहीं आयोप यह आपने पूरी चीज़ें समझी है और एसे ही एकदम authentic वीडियो जानने हैं तो इस चैनल को subscribe करके रखना और यह जो हमार जो rank बनेगा और सबका equal बनेगा जो प्याले चीज मैंने आपको उताई थी यह सारी चीज मैंने आपकी clear कर दी है अब किसी बच्चे का कोई doubt, problem, query है तो आप comment box में जरूर comment करना मिलता हूँ जल्दी एक नाइवडियो और नाइक प्रेट के शाहत में तब तक के लिए स्व